लेकि राजर पहलवान और सुमीद पहलवान के बीच में इतना मज़ेदार बिवाज चलेगा यह अब आप समझ में अब आया कला जो है अपने शरीर में बैठा हुआ रहता है समय आने पर ही पहलवान अपने कला का परदर्शन करते हैं जो यहां देखने को मिल रहा है और कु अब स्था अग्यायद है तोई सिगल्ती हो गई कि अधार अधार आप महलवान ही जित गाता है अधार अधाता है कि दों अधार डाव टेखनें अनलते समय बेर्सट परदर्शन है थिसक्षारिक टाओं बेठे उसमाईए इसमाईए रोके अगार फोंशनिक यहां क्यां कि जीत रही होती है बोले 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 बजलाइं के बीच में अच्छा लडाइं पर्थामस्थान के लिए हम लगों ने इस माइदान पे नहीं देखा था जो आज हम तमाव लगों को देखने के लिए मिल रहा है विगत 18 परसों में या पहला वार हम तमाव दर्शकों को मिल रहा है देखने के लिए कि पर्थामस्थान के लिए इतनी रोचक लडाई हो रही है सांती पुर्णाई हो रही हो रही हो रही हो रहा है मुला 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 मजरं का मली की मुठ का मुठ का मुठ की ओर्छओं पर्था ठीप्ट परावान के लिए मुठ का मुठ के रही हो है स्वेट पालवान के लिए मुठ के भीच पॉइंत कुष्टी नहीं है कि जो पहल्मान चारों खाने चित करेगा उसी की बिज़े मानी जाएगी हम भारत अस्तर पर विहार अस्तर पर हम लोगों देखा है कि प्वाइंट अस्तर की कुष्टी होती है लेकिन अस्तर पर कुष्टी है कि जो भाई चारों खाने चित करेगा वही बिज़ेता कहलाएगा और उसी के जहते हैं कारूं चल रहा है कि कम से कम आप लोग इतने लग है अच्छ करेंगे जो आप लेकिन आप लोग कि जो लोग कि सुफ़ागी पहुआने पर है अगा जो बला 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 बजराएगा नहीं कि जाएग